जय शिवराय दोस्तों, आज की सुबह कुछ अलग ही है। पीछे का नज़ारा आप देख ही रहे होंगे, पहाड़ों के पीछे से निकलता हुआ सूरज, चारों ओर फैला हुआ भगवा रंग आपको एहसास दिलाता है आज आप आए हो राजधानी Satara में। और आज हम एक्सप्लोर करने वाले हैं one of the most famous जंगलों से घिरा हुआ the Vasota fort. इस vlog में आपको यहाँ तक कैसे पहुँचना है, कहाँ पर रुक सकते हो, fort की हिस्ट्री के बारे में बताऊंगा, तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखना दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, मैं संजय साबड़े इस vlog में आपका स्वागत करता हूँ। तो आज हम निकले हैं Vasota Fort के लिए और आज का स्टे अपना होने वाला था mulawale Village में। तो नवी मुंबई से mulawale Village का डिस्टेंस है दो सौ पचास किलोमीटर्स और पहुंचने में लगभग अपने को छः से सात घंटे लगने वाले थे। हम मॉर्निंग में साढ़े ग्यारह के आसपास निकले थे और आज इतनी ट्रैफिक थी तो पहुंचने में बहुत लेट हो रहा था, तो हमें भूख भी बहुत लग रही थी, तो हम खेड़ शिवापुर के यहाँ नाश्ता करने के लिए रुक गए।
तो दोस्तों अभी हम पहुँचे हैं खेड़ शिवापुर इस गांव में और पाँच बज गए। अभी तक हमें पहुंचना था उधर, पर नीलेश के यहाँ बहुत लेट हो गया इसकी वजह से, और ट्रैफिक आज बहुत हेवी थी तो इसकी वजह से बहुत टाइम लगा। नॉन स्टॉप आए। अभी पहला ब्रेक है हमारा और सीधा अभी दूसरा ब्रेक अपने को डेस्टिनेशन पे कंप्लीट करना है, इसके वजह से रुके नहीं। इस मैडम को रुकना था पर रुके नहीं किधर भी। हाँ, इस बार हम हमारे साथ है pro trekker Revati Nair.
The Revati Nair.
Okay, the Revati Nair, the Smita Sutar, the Thelpa और अपने मैडम और अपने मैडम पांच जन इस बार ट्रैक के लिए।
<laughs>
तो अभी हम थोड़ा सा ब्रेकफास्ट करते हैं और निकलते हैं यहाँ से। बहुत टाइम हो गया है, अभी पाँच बज गए हैं, तो देखते हैं कितना टाइम लगेगा अपने को। अभी यहाँ से इथून किती किलोमीटर आहे रे अंदाजे?
काय घेत तुला?
इथून किती किलोमीटर आहे?
शंभर.
हाँ, टेंटेटिव टेंटेटिव हंड्रेड किलोमीटर्स है, तो देखते हैं कितना टाइम लगता है, क्योंकि ट्रैफिक नहीं लगनी चाहिए। अभी यहाँ से तो ट्रैफिक नहीं लगेगी ऐसा लग रहा है, पर देखेंगे अभी, देखते हैं। तो दोस्तों अभी नाश्ता हो गया है, तो साढ़े पाँच बज गए। अभी यहाँ से सौ सौ किलोमीटर है, तो अभी देखते हैं। अभी सनसेट भी हो रहा है पीछे, तो अभी देखते हैं कहाँ मिलेगा हमें सनसेट। सनसेट तो देख देखना ही है एनी how.
Guys हम कुछ ही समय में पहुंच रहे हैं, बस पहुंच ही रहे हैं, पहुंच जाएंगे।
कैमरा दाखव, कैमरा तिकडे।
हाँ, ये हमारे आरजे गोकुलधाम सोसाइटी के कुछ मेंबर्स नहीं आए हैं। हाँ, गोकुलधाम सोसाइटी के कुछ मेंबर्स आए नहीं है, तो उनकी मजे ले रहे हैं हम ये video I mean video call करके।
तिकडे चालू आहे व्हिडिओ कॉल।
ये देख लीजिए प्रणाली बेट, अरे डैडी ना यार।
अंकलला बोल काहीतरी।
तो इसी प्रकार से हम बस जा रहे हैं, जा रहे हैं, जा रहे हैं।
अगर आप भी Vasota Fort विज़िट करना चाहते हो तो जो मोस्टली लोग प्रेफर करते हैं वो विलेज है बामनोली गांव, जहां आपको पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी मिल जाएगा। अगर आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करते हो तो Satara सिटी से आपको बामनोली बस मॉर्निंग पाँच बजकर फोर्टी फाइव मिनट से स्टार्ट होती है और हर एक घंटे बाद आपको बस अवेलेबल मिल जाएगी। बस का फेयर है सिक्सटी रुपीज़। और अगर आप खुद की गाड़ी से आते हो तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप मुनावड़े गांव जो थोड़ा सा आगे है वहाँ पे स्टे करें, क्योंकि वहाँ से आपको जो बोट राइड का टाइम है जो दूसरे दिन आप जाओगे तो वो कम लगेगा।
इथे चार्जिंग लावून सकाळी उठलं मी सर्वात पहिलं चार्जिंग उठतो मी लवकर, तो चार्जर म्हटलं फटाफट फटाफट चार्जिंग करून घेतो।
हेलो गाइस, तो हम पहुंच गए डेस्टिनेशन, ठीक है। तो फिलहाल हमने ये देखिए ये नेल पेंट लगाया जो इस मुलगी ने लाया है, ठीक है।
हम्म ठीक आहे ठीक आहे ना, आहे त्याच्यात आहे।
फिलहाल हम खाना खाने का वेट कर रहे हैं, तो मिलते हैं खाना खाने के बाद। Bye bye.
तो पहुंचने के बाद सबसे पहले हमने खाना खाया। हमें यहाँ तक पहुंचने में आठ घंटे लगे थे। तो ड्राइविंग करके बहुत थक गया था मैं। रिसोर्ट वालों ने हमारा टेंट लगा के दिया और थोड़ी ठंडी लग रही थी तो बोनफायर की व्यवस्था भी करके दी। हम मराठी में इसको बोलते हैं शेकोटी। तो थोड़ी देर शेकोटी के पास बैठ के हम चले गए सोने के लिए।
गुड मॉर्निंग दोस्तों, सुबह हो गई है। कल रात को आठ बजे तक पहुँचे थे हम यहाँ पे और आठ घंटे मैंने ट्रैवलिंग किया है, तो इसकी वजह से गाड़ी चलाया, तो इसकी वजह से थक गया था, इसलिए शूट नहीं किया ज़्यादा कुछ। अभी आप सीन देख सकते हो, पीछे सनराइज़ हो रहा है और अभी बज रहे हैं सवा सात, आठ साढ़े आठ बजे यहाँ से पहली बोट निकलती है और उसी के उसके साथ ही हमें जाने का है, क्योंकि बाद में आज शाम को भी लोनावाला में ट्रैफिक लग सकती है कल जैसी ही, तो इसकी वजह से आज जल्दी निकलने का प्रोग्राम है। तो अभी देखते हैं। और हम जो जहाँ रुके हैं वो है वनराई रिसोर्ट करके। तो अगर हमारा एक्सपीरियंस अच्छा रहा तो मैं आपको बताऊंगा कि कैसा है करके। तो दोस्तों अभी हम निकले यहाँ से एक घंटे का बोट राइड के लिए। तो बहुत लेट हो गया, हम हमारे वजह से लेट हो गया एक्चुअली। पौने नौ बज गए अभी और यहाँ से एक घंटा है। तेरह जन का एक बोट का जो कैपेसिटी होता है तेरह जन का है, तो तेरह जन लेके जा रहे हो अभी। तो देखो हमारी गैंग।
हा, तेच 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 जायचं होतं मला.
तो आप जैसे देख रहे हो यहाँ पे बहुत भीड़ है और यहाँ पे जो एंट्री है वो दो सौ रुपये पर पर्सन, और जो अपना गोप्रो और कैमरा का है, कैमरा जो बड़ा वाला, ये मेरा बड़ा वाला कैमरा है उसका सौ रुपये और गोप्रो का पचास रुपये उस वो चार्जेस करते हैं। तो अभी बहुत सारी लाइन है, अभी बैक ये बैक चेक करने के लिए लगी हुई है पूरी लाइन यहाँ पे। हम दूसरे रास्ते जाएंगे, चंद्र प्रकाश रुका है लाइन में, और बैक चेक करके बैक चेक करके मतलब यहाँ पे जो भी बॉटल्स वो लाते हैं वो उसका वो डिपॉजिट लेते हैं और डिपॉजिट बाद में उतना ही अपना बॉटल्स वो उनको दिखा के वापस अपना डिपॉजिट रिटर्न लेना है, मतलब ऊपर कचरा नहीं होगा।
हाँ दोस्तों, यहाँ पर है हनुमान जी का मंदिर और गणेश जी का मूर्ति है। और जो हनुमान जी का मूर्ति है आप हमने विसापुर fort पे भी देखा था, सेम ऐसा ही है।
ऐसा बताया जाता है कि इस किले का मूल निर्माण शिलाहार वंश के दूसरे भोज राजा ने कराया था। छत्रपति शिवाजी महाराज ने Vasota का नाम व्याघ्रगढ़ रखा। पेशवाई में इसकी दुर्गमता का भी उल्लेख किया गया है। छत्रपति शिवाजी महाराज के काल में इस किले का उपयोग कारागार के रूप में किया जाता था। इसका कारण यह है कि जंगल सुनसान और घना है। पहले यहाँ बाघ और तेंदुए जैसे जानवर भी पाए जाते थे। पौने दो घंटे ट्रैक करने के बाद हमें fort दिख गया। जंगलों की वजह से नीचे से हमें fort नहीं दिखाई दे रहा था और आज हॉलीडे होने के कारण बहुत भीड़ थी।
तो दोस्तों दो घंटे लगे ट्रैक का ट्रैक कंप्लीट करने के लिए और अभी हम खाना खाने बैठे। जो टिफ़िन लाया था साथ में, सबसे पहले खाना खा लेंगे और बाद में fort एक्सप्लोर करेंगे। तो अभी सबसे पहले खाना खाते हैं। आ जाओ खाना खाने दोस्तों।
खाना खाने के बाद हम निकले fort एक्सप्लोर करने। जब आप fort के पश्चिम कड़ा की ओर आओगे तो सबसे पहले आपको महादेव का मंदिर दिखेगा। महादेव जी के दर्शन करने के बाद आगे आने पर हमें दिखाई दिया नागेश्वर सुरगा। पश्चिम कड़ा देखने के बाद हम निकले बाबू कड़ा और इको पॉइंट देखने। वैसे ये दोनों एक ही है दोस्तों। और एक दोस्तों, यहाँ से कड़े लोट भी किया जाता था। इसका मतलब जो भी आदमी गुनाह करता था और उसको मौत की सज़ा सुनाई जाती थी, उसके हाथ पैर बांध कर यहाँ से नीचे फेंक दिया जाता था। और आगे जो दिख रहा है वो है पुराना Vasota Fort. दोस्तों एक चीज़ मैंने नोटिस की यहाँ पे कि fort पे बहुत कचरा है। जो भी टिफ़िन आता है उसका जो कैरी बैग्स होता है वो उधर ही लोग फेंक देते हैं। तो so please it's request to all of you, अगर जो भी चीज़ आप ऊपर लाते हो तो वो नीचे लेके जाइएगा, fort पे कचरा मत कीजिए।
तो दोस्तों हम नीचे पहुंच गए, साढ़े तीन बज गए थे नीचे आने तक। और यहाँ का ऐसा रूल है, जितने लोग आए थे एक बोट में उतने ही लोग जाएंगे। तो हमारे ग्रुप के चार मेंबर्स और आने बाकी थे, तो आधा घंटा हमें उनके लिए रुकना पड़ा और वो आने के बाद हम निकल पड़े। तो चलो दोस्तों, ये वीडियो हम यहाँ पे एंड करते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट्स करके हमें बताइए, और नए वीडियो के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए अगर सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो। तो चलिए मिलते हैं और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।